मित्रों जै मातादी कैसे हैं आप सभी ये बताने के लिए कमेंट में जै मातादी जरूर लिखें माता रानी आप सभी का कल्यान करेंगे मित्रों कजरी 3221 में कब है और कजरी 3 बरत करने की पूजा बिधी वसुब मुहुर्ध कब है जानेंगे इस वीडियो में लेकिन वीडियो सुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक इस चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो सस्क्राइब करेंगे और वीडियो पर संद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे और जादे से जादे सेया करेंगे मित्रों कजरी तीज का ब्रत सुहागिन महिलाएं अखंड सौभाग की प्राप्ति के लिए रखती हैं कजरी तीज का ब्रत भादर पदमास की क्रिश पक्ष की तृतिया तिथी को रखा जाता है इसे इस्थानी लोग कजली तीज, बूढ़ी तीज या सातूडी तीज के नाम से जानते हैं इस दिन सभी सुहागिन महिलाएं अपने पती की लंबी आयू और सुखी बवाहिक जीवन की कामना से निर्जल ब्रत रखती हैं ब्रत का पारण चंद्रमा को अर्ग देकर किया जाता है कजरी तीज के दिन नेमडी माता का पूजन किया जाता है इन्हे माता पारवतिक का ही रूप माना जाता है इस दिन महिलाएं सुबह इस्नान आदि से निबरित होकर ब्रत का संकल्प लेती हैं और भोग लगाने के लिए माल पुवा बनाया जाता है पूजन के लिए मिट्टी या गोबर से छोटा तलाब बनाया जाता है इसमें नीम की डाली पर चुनरी चढ़ा कर नीमडी माता की स्थापना की जाती है महिलाएं पूरे दिन ब्रत रख कर सोला सिंगार करके माता का पूजन करती हैं नीमडी माता को हल्दी मेहदी सिंदूर चूडिया लाल चुनरी सत्तू और माल पुवा चढ़ाये जाते हैं ब्रत का पारण चैंद्रमा को अर्ग दे कर किया जाता है मा की क्रिपा से अखंड सौ भाग की प्राप्ति होती है मित्रों आपको बता दें कि कजरी तीच का ब्रत भाद्र पदमास के खृष्षपक्ष की तृतिया तिथी को रखा जाता है हिंदी पंच्यांग के अनुसार तृतिया तिथी 24 अगस्त को सायंकार चार बचकर पांच मिनट से शुरू होकर 25 अग रखा जाएगा कजरी तीच का ब्रत वैसे तो सुहागिन महिलाएं ही रखती हैं लेकिन मान्यता है कि जिन लड़कियों की साधी में बाधा आ रही है वो लोग भी कजरी तीच का ब्रत रख सकती है प्रत रख सकती है